Hello everyone, welcome to our new video. आज हम Adverb और उसके टाइब को कवर करेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं. Adverb In Adverb is a word that modifies or describes a word, adjective or another Adverb. Adverb जो है, वो modification और description देता है word को, adjective को और another Adverb को अगर sentence में use हुआ हो तो Adverb often provide information about the manner, degree, time, place, frequency or certainty of inaction or state described by the verb. और यह जो है, हमें information provide करते हैं, हमें मजीर information देता है manners के बारे में, ठीक है, degree के बारे में, time के बारे में, place के बारे में और frequency, ठीक हो गया. For example, slowly, beautifully, early, quickly, etc. सारे हमारे पास Adverb के examples हैं, ठीक है. Types को पढ़ते हैं इसकी, इसमें सबसे पहले Types जो है, वो है Adverb of Time. The kind of Adverb that describe the time of inaction. जो हमारे पास action होता है, वर्ब जब किसी sentence में use होता है, जो action होता है, उसकी जो time है, Adverb of time मतलब, उसकी जो time के बारे में information देता है, उसे हम Adverb कहते हैं. जैसे कि yesterday, अकर sentence में use होता है, yesterday, ठीक है, I sleep well yesterday, तो इस तरह के sentence में जो time जो है, उसके बारे में information देती है, या early या morning, मतलब जो time mention करता है, कि किस time ये action होता है, तो उसे हम Adverb of time कहते हैं. पिर है, हमारे पास, The Adverb of manner, The Adverb that describes the manner of action, जो action होता है, हमारे पास, जो word यूस होता है, उसके बारे में जो manner की description होती है, वो अगर describe होती है, तो उसे हम Adverb of manner कहते हैं, ठीक हो गया, जैसे कि amazingly, well, beautifully, etc. जो हमें मैनर डिस्क्राइब करता है इस फ़र्मेशन देते मैनर के बारे में उसे हम एड़र आप मैनर कहते हैं टीक हो गया पिर हमारे पास अद्वर्ब ऑफ फिरग और ग्रीवर डिसक्राइब दाफ इन प्रीपिटिशन और एक अच्छन हुआ है कितनी बार रिपीट हुआ है जो frequency होती है हमें वो हमें कहां से पता चलता है वो हमें एड़र और फ्रिक्वेंसी से पता चलता है यह हमें उसके बारे में description देता है जैसे कि twice, once, twice, regularly, daily, routinely, etc यह जो frequency है हमारे पास होती है कि action जो है वो कितने बार repeat हुआ है ठीक है उसे हम adver of frequency कहते हैं पिर है हमारे पास the adver of place the adver of place describe the place of in action यह बहुत simple है दोस्ता आपको पते ही चल चका होगा definition को बढ़ने से ही कि जो describe करता है कि place जो है कौन सी place है कहा है जो action हो रहे हैं जिसमें उसकी location क्या है वो हमारे पास adver of place होता है जो place को describe करता है जैसे के here there etc जो जितनी भी वर्स है हमारे पास वो the adver of place होता है पिर हमारे पास है the adver of degree the kind of adver that describe in adjective of another adver जो हमारे पास adjective होता है अगर वो describe करता है दूसरे adver के लिए तो उसे हम adver of degree करते हैं जैसे कि very extremely amazingly ठीक हो गया आज की वीडियो हमारे यहां तक ती मिलते हैं next video में अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें सपोर्ट करें आफ